नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel education classes Ramu में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो हमारा youth competition टाइम से रिलेटेड जो Science वाला टॉपिक हम करा रहे थे प्राइमरी supertet shikshakbharti के लिए, उसमें हमने ग्यारहवां टॉपिक मानव शरीर स्वास्थ्य स्वच्छता एवं पोषण वाला टॉपिक करा रहा था। इसमें आज का हमारा होगा पार्ट थ्री और यह अंतिम पार्ट होगा। काफ़ी क्वेश्चन इस टॉपिक में दिए गए थे क्योंकि सभी बायोलॉजी जो है एक ही टॉपिक में उठाकर दे दिया गया था, तो इसीलिए इसको तीन पार्ट में हमने कराने का प्रयास किया था। इसमें से हमने दो पार्ट आपको करा चुका हूँ, ये आज का हमारा तीसरा पार्ट है, ध्यान रखिएगा। अगर आपको shikshakbharti से रिलेटेड फ्री में नोट्स पीडीएफ चाहिए तो इस टेलीग्राम पर चले जाइए Education Classes Ramu के नाम से, लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, या Education Classes Ramu के नाम से सर्च करिएगा, वहाँ पर आपको Science के भी या हर सब्जेक्ट के नोट्स फ्री में उपलब्ध करा दिए गए हैं। तो जुड़ना मत भूलिएगा टेलीग्राम से, ज़रूर उस पर हम काफ़ी चीज़ें नोट्स जो है अपलोड करता रहता हूं। तो मानव शरीर स्वास्थ्य स्वच्छता और पोषण का आज हमारा तीसरा पार्ट है और इसमें आज हम कवर करने वाले हैं लगभग जो है अस्सी क्वेश्चन पिछले पार्ट में कर चुके थे, आज हम इक्यासीवें जो है क्वेश्चन से कवर करने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए सीधे चलते हैं अपने प्रश्नों पर और आज का हमारा प्रश्न नंबर इक्यासी होगा और वो है प्रश्न जहाँ तक अस्सी प्रश्न तक हमने पिछले वीडियो में कर चुके थे, आज हम इक्यासीवें प्रश्न से करने वाले हैं। चलिए प्रश्न नंबर इक्यासी कि मानव में लाल रुधिर कणिकाएं का जीवन काल कितने दिन का होता है? तो एक सौ बीस दिन का होता है, सबको पता होता है। और डब्ल्यू बी सी जो होती है, डब्ल्यू बी सी श्वेत रक्त कणिकाएं, उसके दो से आप चार से पाँच कह सकते हैं या तीन से कहीं पाँच लिखा रहता है, यही डेट जो है होता है उसका जीवन काल। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर बयासी कि मानव में कितनी जोड़ी कपाल तंत्रिकाएं होती हैं? कपाल तंत्रिकाएं जो है कितनी जोड़ी होती है वो आपको बताना है। रिब्स की बात हो रहा है, पसलियों की बात हो रहा है, रिब्स, रिब्स जिसको कहते हैं पसलियाँ, तो वो बारह जोड़ी होती हैं, आप ध्यान रखिएगा। चौबीस पसलियाँ होती है संख्या, और बी वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा। और एक उस सभी पसलियों को जोड़ा होता है तो कहीं कहीं पच्चीस भी दिया रहता है, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। तो बयासी का हमारा बी वाला विकल्प सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर तिरासी है कि कोशिका में निम्नलिखित में से कौन सा पाचन थैली कहलाती है? कौन सा पाचन थैली कहलाती है कोशिका के अंदर, कौन सा कहलाती है? तो वो आपके सामने विकल्प है, वो है लाइसोसोम। डी वाला विकल्प जो है तिरासी का सही हो जाएगा। लाइसोसोम जो है कोशिका की पाचन थैली के अंतर्गत आ जाता है, कोशिका की बात हो रही है तो डी वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा। माइटोकॉन्ड्रिया पर मत जाइएगा।
देखिए, लाइसोसोम कोशिका में एंट्रोसाइटेज द्वारा लगाए गए प्रोटीन तथा अन्य पदार्थों का पाचन होता है। पचे हुए कण एक झिल्ली द्वारा ढंग लिए जाते हैं और यह रचना फैगोसोम कहलाता है। अब फैगोसोम और प्राथमिक लाइसोम ये हो जाते हैं तथा लाइसोसोम के विकार द्वारा फैगोसोम द्वारा लगाए गए कणों का पाचन होता है। तो भोजन की कमी के समय लाइसोसोम साइटोप्लाज्म में स्थित प्रोटीन, लिपिड, कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है तथा कोशिका को विखंडित हो जाता है। इसके वजह से मतलब जो चीज़ें होती है उसमें कोशिकाओं का विखंडित होता है और इसी कारण इसे हम आत्महत्या की थैली भी कहा जाता है। तो ये चीज़ें ध्यान रखिएगा, कोशिका जो नष्ट होती हैं वो आत्महत्या की थैली में ही आकर नष्ट होती हैं। बाकी प्रश्न के अकॉर्डिंग हमारा डी वाला ही विकल्प सही होगा। बाकी आपको अगर माइटोकॉन्ड्रिया लग रहा है तो ज़रूर आप इसके बारे में सर्च करिएगा, हमें तो डी वाला विकल्प दिया गया है तो उसी के साथ हम जाएंगे। प्रश्न नंबर चौरासी, मूत्र असामान्य घटक है। मूत्र मूत्र का असामान्य घटक है, यानी कि असामान्य घटक का मतलब कि मूत्र में क्या इसमें से नहीं पाया जाता है, विकल्प में से वो आपको बताना है प्रश्न नंबर चौरासी का। तो विकल्प हमारा एल्बुमिन प्रोटीन जो हो जाता है ये जो है इसमें नहीं पाया जाता, ये एक प्रोटीन है और ये जो है हमारे प्लाज्मा में पाया जाता है, ध्यान रखिएगा। जो 55% प्लाज्मा हिस्सा होता है उसमें ये एल्बुमिन प्रोटीन होता है। तो सी वाला विकल्प सही हो जाएगा। बाकी यूरिया, सोडियम, क्रिस्टाइन जो है ये मूत्र में पाया जाता है। तो स्वस्थ शरीर में मूत्र में पंचानवे प्रतिशत जल, पाँच प्रतिशत कार्बनिक पदार्थों की मात्रा होती है। कार्बनिक पदार्थों में यूरिया, यूरिक अम्ल, क्रिस्टीन, पोटेशियम ऑक्साइड आदि रहते हैं। एल्बुमिन सामान्य घटक है इस प्रश्न के अकॉर्डिंग। प्रश्न नंबर पचासी है कि निमोनिया रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? बच्चों को होता है, बहुत खतरनाक रोग है। निमोनिया रोग बच्चे के किस अंग को प्रभावित करता है? तो ध्यान रखिएगा ये फेफड़े को प्रभावित करता है। तो ए वाला विकल्प सही हो जाएगा। ये बच्चों को ज़्यादातर होता है निमोनिया, तो ध्यान रखिएगा ए वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा, फेफड़े को प्रभावित करता है। आगे चलते हैं, श्वसन संबंधी बाधा उत्पन्न होता है तो ये फेफड़े को प्रभावित करता है निमोनिया, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर छियासी, मानव रक्त में प्लाज्मा का लगभग कितना प्रतिशत हिस्सा होता है? कितना प्रतिशत होता है? तो 55 से 60 प्रतिशत, और 45 प्रतिशत जो हिस्सा होता है वो होता है रक्त कोशिकाओं, जिसमें आरबीसी, डब्ल्यूबीटी, सी प्लेटलेट आ जाते हैं। और 45 प्रतिशत हिस्से में अगर पूछे कि किसका सबसे ज़्यादा हिस्सा होता है तो वो आरबीसी, आरबीसी का सबसे ज़्यादा हिस्सा होता है, 90 परसेंट आरबीसी होती है। ये चीज़ ध्यान रखिएगा। छियासी का हमारा जो विकल्प सही होगा बी वाला विकल्प सही हो जाएगा, ये चीज़ें ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर सतासी, कौन सा अंग वसा को तोड़कर कोलेस्ट्रॉल बनाता है? तो कौन सा अंग है जो वसा को तोड़कर कोलेस्ट्रॉल बनाता है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर सतासी का। बहुत अच्छा प्रश्न है। किस कौन सा अंग, तो वो है हमारा जो कौन सा यकृत, बी वाला विकल्प जो है सतासी का सही हो जाएगा। सतासी का हमारा बी वाला विकल्प सही हो जाएगा। वीडियो चल रही है कि नहीं?
चल रही है, चलिए। बी वाला विकल्प यकृत वसा को तोड़कर कोलेस्ट्रॉल बनाता है। यकृत कोशिकाएं नीले हरे रंग का पित्त रस स्रावण उत्पन्न करती है, जिसमें सोडियम कार्बोनेट, कोलेस्ट्रॉल आदि यकृत लवण होते हैं। यह यकृत आवश्यकता से अधिक शर्करा कार्बोहाइड्रेट को ग्लाइकोजन के रूप में संचित रखते हैं। यकृत में विटामिन ए और डी, लोहा एवं तांबा संचित रहते हैं। तो कभी कभी पूछता है कि विटामिन ए सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? यकृत में, डी भी तो यकृत में। और पित्त रस में जो है श्रावण होता है, जो हमारे जो वसा के पाचन में जो है सहायक होता है। ये पॉइंट ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर अट्ठासी है कि हेपेटाइटिस बी जो यकृत को प्रभावित करता है। देखिए पहली चीज़ कि हेपेटाइटिस बी जो रोग है वो यकृत को प्रभावित करता है, वास्तव में एक है, ये है क्या वो आपको बताना है। बैक्टीरिया है या वायरस है, क्या है? वायरस वाला ट्रिक अगर आप पढ़े होंगे तो जरूर आप हमारा आंसर इस प्रश्न का देंगे देंगे। प्रश्न नंबर अट्ठासी का विकल्प हमारा पहला वायरस, वायरस विषाणु भी कहते हैं इसको, ये वाला विकल्प सही हो जाएगा। यूआइनोवक्सी इसके खोजकर्ता हैं, बैक्टीरिया जीवाणु को कहते हैं और इसके खोजकर्ता जो है ल्यूवेन हाक है, ये चीज ध्यान रखिएगा। तो ये वायरस जनित रोग है, ये वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा। ट्रिक था ये चाचा, इन्हें डांटो मत, खरे गाल पे छाछो, छा, ग, खरे गाल पे छापो। ट्रिक इसका था वायरस जनित रोग का। बैक्टीरिया का जीएसटी पंडित का न्यू टीका है। अगर हमारे पिछली वीडियो इसी से रिलेटेड, इसी टॉपिक से रिलेटेड अगर आप देखे होंगे तो उसमें मैं डिटेल में आपको बताया था, तो जरूर उस वीडियो को देखिएगा, पिछली वीडियो ही है। हेपेटाइटिस बी जो यकृत को प्रभावित करता है वायरस जनित रोग है। हेपेटाइटिस यकृत का रोग है। हेपेटाइटिस नामक वायरस के संक्रमण से फैलता है। हेपेटाइटिस के विषाणु छह प्रकार के होते हैं, A B C D E, छह प्रकार के विषाणु होते हैं हेपेटाइटिस। बहुत खतरनाक बीमारी है भाई ये हेपेटाइटिस। मनुष्य इन सभी किस्म के विषाणु का वाहक है। ए और ई किस्म के विषाणु पानी से फैलते हैं। ये विषाणु थूक, खखार आदि के जरिए भी फैलते हैं। तो देखिए कितने खतरनाक है ये। जबकि वाय अन्य विषाणु रक्त के जरिए संक्रमित होते हैं। इसमें बी और सी किस्म के विषाणु अधिक खतरनाक, सबसे खतरनाक जो बी वाला होता है उसी को पूछा भी गया था, और सी वाला विषाणु जो होते हैं वो सबसे खतरनाक होते हैं। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर 89 है कि पीयूष ग्रंथि पाई जाती है। सबको पता है कि किस में पाई जाती है, मस्तिष्क में। लेकिन उसमें भी अगर आपको ए, अंदर जाकर प्रश्न पूछता है तो मस्तिष्क के नीचे वाले पार्ट में जो है ये पीयूष ग्रंथि पाई जाती है। सबसे छोटी ग्रंथि है हमारे शरीर की, और मास्टर ग्लैंड्स के नाम से भी इसको जाना जाता है। क्या दिया गया है कि पीयूष ग्रंथि मस्तिष्क के नीचे पाई जाती है। यह कपाल के सेफेनाइड हड्डी के एक गड्ढे में स्थित होती है। इसको सेल टर्सिका कहते हैं या मास्टर ग्लैंड भी कहा जाता है। इसका भार लगभग 0.69 एम होता है। मास्टर ग्लैंड कहते हैं। मनुष्य में यह मक्का के दाने के बराबर, स्त्रियों के कुछ बड़ी और गर्भावस्था में काफ़ी बड़ी होती है। यह अग्रपाली, पश्चपाली और मध्यपाली में विभाजित होती है। तो ये चीज़ें ध्यान रखिएगा। बस आगे चलते हैं।
हाँ, प्रश्न नंबर नब्बे की एक ग्रंथि जिसमें अंतःस्रावी और बहिर्स्रावी दोनों पाई जाती है, तो कौन सी ग्रंथि है जिसमें अंतर्स्रावी की भी विशेषता होगी और बहिर्स्रावी की भी विशेषता होगी? तो उसको हम पेनक्रियाज कहते हैं। सी वाला विकल्प नब्बे का सही हो जाएगा। अग्नाशयी ग्रंथि जो जिसमें कि अंतःस्रावी ग्रंथि और बाह्यस्रावी ग्रंथि भी होती है, तो सी वाला विकल्प जो है नब्बे का हमारा सही हो जाएगा। दरअसल होता है कि अग्नाशय ग्रंथि ऐसी ग्रंथि है, मिश्रित ग्रंथि है, डायरेक्टली ये बात है, इसमें हार्मोन्स और एंजाइम दोनों का स्रावण होता है, तो ये चीज ध्यान रखिएगा। सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। अग्नाशय ग्रंथि मानव शरीर की दूसरी बड़ी ग्रंथि है, यह बाह्यस्रावी और अंतःस्रावी ग्रंथियों की तरह कार्य करता है। इसके अंतःस्रावी भाग में इंसुलिन तथा ग्लूकेगोन नामक हार्मोन्स तथा बहिर्भाग में क्षारीय अग्नाशयी रस निकलता है जिसमें एंजाइम्स होते हैं। तो मैंने कहा ना कि हार्मोन्स और एंजाइम्स दोनों का ये स्रावण करती है, इसलिए मिश्रित ग्रंथि है, इस बात का ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर इक्यानवे इक्यानवे है कि निम्न में से कौन सा स्त्री हार्मोन्स है? बहुत अच्छा चीज है प्रश्न, प्रश्न नंबर इक्यानवे का, इसमें से कौन सा जो है स्त्री हार्मोन्स है वो आपको बताना है। तो ये एस्ट्रोजन जो होता है वो स्त्री हार्मोन्स के अंतर्गत आता है, ये वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा इक्यानवे का। प्रश्न नंबर बानवे है कि कौन सा भोजन तुरंत शक्ति प्रदान करता है? तो कौन सा है? तो वो ग्लूकोज ही है ना, डी वाला विकल्प बानवे का सही हो जाएगा। ग्लूकोज ही है जो तुरंत शक्ति प्रदान करता है। सी सी सिक्स एच बारह और ओ सिक्स ये इसका सूत्र होता है ग्लूकोज का। डी वाला विकल्प, अगर ये नहीं तो कार्बोहाइड्रेट रहता तो उसको हम जाते विकल्प के साथ, लेकिन अगर विकल्प में कार्बोहाइड्रेट है और ग्लूकोज भी है तब आप ग्लूकोज के ही साथ जाएंगे, ये भी बात ध्यान रखिएगा। पूछा गया प्रश्न है, कई जगह ऐसे विकल्प दिए गए होते हैं फंसाने के लिए, तो ग्लूकोज के ही साथ जाइएगा, डी वाला विकल्प बानवे का सही हो जाएगा। ग्लूकोज सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स सबसे सरल कार्बोहाइड्रेट है जिस कारण यह तुरंत शक्ति प्रदान करता है। ग्लूकोज स्वाद में मीठा होता है, सजीवों की कोशिकाओं के लिए ऊर्जा प्रयुक्त प्रमुख स्रोत होता है। प्रश्न नंबर तिरानवे, निम्नलिखित में से कौन मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी है? छोटी हड्डी सबसे पता है स्टेपिज होती है, कान की हड्डी, सी वाला विकल्प सही हो जाएगा। अब एक चीज़ देखिए, ये जो होता है जैसे कि हमने कहा कि कार्बोहाइड्रेट, उसके बाद फैट जिसको वसा भी कहते हैं, फैट को वसा कहा जाता है, और एक होता है प्रोटीन। तो ये जो तीन होते हैं ना, ये हमें ऊर्जा प्रदान करने का कार्य करते हैं। बाकी जो पानी, वाटर होता है, मिनरल्स होता है, खनिज पदार्थ होते हैं, वो हमारे शरीर को ऊर्जा नहीं प्रदान करते हैं। तो ये भी पॉइंट ध्यान रखिएगा। बाकी इस तिरानवे प्रश्न का स्टेपिज वाला आंसर हो जाएगा, सी वाला विकल्प ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर चौरानवे, किस तत्व की कमी से घेघा रोग होता है? सबको पता है कि आयोडीन की कमी से ही घेघा रोग होता है, सी वाला विकल्प सही हो जाएगा।
आयोडीन की कमी से घेघा रोग या गलगंड रोग जिसको कहते हैं वो हो जाता है, सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। और ये घेघा रोग जो है थायराइड ग्रंथि जो होती है उसके अनबैलेंस होने की वजह से होता है। यहीं पर पाई जाती है थायराइड ग्रंथि गलगंड में ही, उसी की जो डिसबैलेंस होता है ना तो उसी की वजह से जो है ये होता है रोग। तो देखिए थायराइड ग्रंथि सूजा आ जाती है जिसका कारण स्टेप मेल का अनियंत्रित होता है। गले के एक सूजन घेघा रोग कहलाता है। ये रोग बर्फीली तथा उन स्थानों पर ज़्यादा पाया जाता है जहां पानी में नमक की मात्रा की कमी होती है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, आयोडीन की कमी से होता है। प्रश्न नंबर पंचानवे, वसा में घुलनशील विटामिन कौन सा नहीं है? आपको पता होगा कि एक जल में घुलनशील विटामिन होता है जो बीसी होता है, और वसा में घुलनशील विटामिन ए डी ई के यही होते हैं। अब इसमें से नहीं पूछा है कि कौन सा वसा में नहीं है, वो खोजकर आपको ऑप्शन ढूंढ लेना है। तो हमारा जो ऑप्शन होगा बी डी ए डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर छियानवे, रक्त समूह ओ कहलाता है। तो रक्त समूह ओ वाला जो होता है वो सर्वदाता होता है, सभी को ब्लड देता है, और ए बी जो होता है वह सर्वग्राही होता है, सभी से ब्लड जो है लेता है। ये चीज़ ध्यान रखिएगा, छियानवे का विकल्प ए वाला सही हो जाएगा। अब देखिए वो जो है सार्वजनिक दाता होता है और ए बी जो है सार्वजनिक ग्राही होता है। रक्त समूह की खोज जो है उन्नीस सौ ईस्वी में कार्ल लैंडस्टीनर ने किया था, ये बात भी ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर संतानवे की टायलिन एंजाइम का संबंध है, किससे संबंध है? तो वो लार से संबंध है। सी वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा संतानवे का सी वाला विकल्प। ये मुंह में पाया जाता है, कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है। तो याद रखिए माड़ को माल्टोज में कन्वर्ट करने का कार्य टायलिन नामक एंजाइम करता है, मुख में ही करता है। तो पहला पाचन यही एंजाइम करता है, संतानवे का सी वाला विकल्प सही हो जाएगा। लार सदैव लार सदैव लार ग्रंथियों से स्रावित होता है, जिसमें अंठानवे प्रतिशत जल, शेष दो प्रतिशत अन्य पदार्थ, जिसमें टायलिन नामक एंजाइम होता है, जो माड़ को शर्करा में या माल्टोज भी कह सकते हैं में बदलता है और म्यूजिक लुगदी को चिकना बनाता है। इसी कारण रोटी जो है देर तक चूसने पर मीठी भी लगती है। तो ये गुच्छा नियर चिकना बना देता है भोजन को। अंठानवे प्रश्न है कि इंसुलिन एक प्रकार का क्या है? इंसुलिन एक प्रकार का क्या है, कहाँ से स्रावित होता है? और चौदह नवंबर को जो इंसुलिन मधुमेह दिवस मनाया जाता है, इसकी कमी से मधुमेह रोग होता है, ये भी ध्यान रखिएगा। विकल्प जो हमारा अंठानवे का सही होगा वो होगा हार्मोन्स और पेनक्रिया जो होती है अग्नाशय ग्रंथि, वहां से ये स्रावित होने वाला इंसुलिन है, बीटा कोशिका से होता है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा।
चलिए अंठानवे का जो विकल्प सही होगा ये वाला, बीच में आकर सब लोग डिस्टर्ब कर देते हैं। निन्यानवे प्रश्न, मानव शरीर का रक्त बैंक कहा जाता है, किसको कहा जाता है? प्रश्न नंबर निन्यानवे का विकल्प जो हमारा सही होगा वो हो जाएगा प्लीहा को कहा जाता है, इसी को कब्रिस्तान भी कहा जाता है। एक चीज ध्यान रखिएगा, ये वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा। मानव रक्त बैंक इसको कहा जाता है, ये वाला विकल्प निन्यानवे का सही हो जाएगा। प्लीहा तिल्ली सभी कशेरुक प्राणियों में पाया जाता है। यह लाल रक्त कोशिकाओं को नष्ट करने का कार्य करता है, जिसके कारण इसे मानव शरीर का रक्त बैंक कहा जाता है। यह मानव के पेट में स्थित होता है, ये चीज ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर सौ, हमारे रुधिर में ऑक्सीजन का परिवहन प्रोटीन द्वारा होता है, जिसका नाम है, किस नाम से हो, किस नाम, किसके ऑक्सीजन का परिवहन होता है? तो सबको पता होगा हीमोग्लोबिन की वजह से होता है। सी वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा सौ का। तो ये चीज ध्यान रखिएगा, लाल रंग जो ब्लड का होता है वो हीमोग्लोबिन की वजह से ही होता है, तो ये चीज़ भी ध्यान रखिएगा। हमारे रुधिर में ऑक्सीजन का परिवहन हीमोग्लोबिन प्रोटीन द्वारा होता है और हीम लाल रंग का होता है जिसमें ग्लोबुलिन प्रोटीन होता है। यह O2 के साथ मिलकर ऑक्सी हीमोग्लोबिन और CO2 के साथ मिलकर कार्बोक्सी हार्बोग्लो हीमोग्लोबिन बनाता है। तो ये दोनों का परिवहन करता है। कार्बन डाइऑक्साइड भी रहती है जिसमें और ऑक्सीजन भी रहती है। शुद्ध रक्त या अशुद्ध रक्त कह सकते हैं आप इस चीज को। प्रश्न नंबर एक सौ एक, निम्न इसमें से कौन से मधुमेह रोग के लक्षण नहीं है? मधुमेह रोग के लक्षण इसमें से कौन सा नहीं है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर 101 का। तो विकल्प जो हमारा सही हो जाएगा वो सांस की कमी वाला जो लक्षण जो है मधुमेह रोग के लक्षण नहीं है। तो पहला 101 का बी वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा। बाकी प्यास लगना, थकान महसूस होना, वजन का घटना, ये मधुमेह रोग के कमी के लक्षण है, ये रोग के एक लक्षण है आप कह सकते हैं। आपको पता होगा कि हार्मोन्स जो है मधुमेह रोग, इंसुलिन नामक जो हार्मोन्स होता है उसकी कमी से मधुमेह रोग होता है। तो अग्नाशय ग्रंथि से आता है, बीटा कोशिका से आपको पता ही होगा, वो उस पर चर्चा मैं कर चुका हूं, तो ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर 102, पेडियाट्रिक्स निम्नलिखित में से किसके अध्ययन से संबंधित है? पीडियाट्रिक्स निम्न में से किसके अध्ययन से संबंधित है? प्रश्न नंबर 102 का आंसर वो शिशु रोग से संबंधित है, सी वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा 102 का। अध्ययन करने की एक पद्धति होती है, देखिए पीडियाट्रिक्स में शिशु रोग जो होते हैं उनके अध्ययन करने की एक पद्धति आप कह सकते हैं। प्रश्न नंबर 103 है कि ताप ज्वर को कम, ताप या ज्वर एक ही चीज को कम करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी दवा इस्तेमाल किया जाता है? कौन सी दवा इस्तेमाल किया जाता है? तो वो हो जाता है एंटीपायरेटिक्स जो दवाएं होती हैं वो इस्तेमाल की जाती है जिससे ज्वर उत्पन्न ज़्यादा हो जाता है। तो सी वाला विकल्प 103 का सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 104, इसका विकल्प ए वाला सही है। विटामिन सी को क्या कहा गया है कि किण्वन प्रक्रिया का उत्पादित पहला विटामिन कौन सा है? तो विटामिन सी है, ए वाला विकल्प जो सी बोल रहा हूँ, ये वाला विकल्प जो सही हो जाएगा इसका। किण्वन प्रक्रिया द्वारा उत्पादित पहला विटामिन कौन सा है? तो ए वाला विटामिन सी वाला हो जाएगा। सी से हम सी ऑप्शन बोलने लगा था, विटामिन सी। देखिए किण्वन प्रक्रिया द्वारा उत्पादित पहला विटामिन विटामिन सी है। किण्वन प्रक्रिया में कुछ कवक जिन्हें यीस्ट कहते हैं, शर्करा, ग्लूकोज, फ्रक्टोज आदि बड़े अणुओं को वायु की अनुपस्थिति में अपघटित करके एल्कोहल बनाते हैं। यह मदिरा उत्पन्न करने की सबसे महत्वपूर्ण और अभिन्न प्रक्रिया होती है। तो इसको क्या कहता जाता है कि टेम्परेचर के माध्यम से विटामिन सी जो होता है उससे कई पदार्थ बनाए जाते हैं एल्कोहल के रूप में। वही चीज़ यहाँ पर बात हुई है, तो विटामिन सी ए वाला विकल्प 104 का सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 105, निम्नलिखित में से कौन सा अग्र मस्तिष्क का हिस्सा नहीं है? इसमें से अग्र मस्तिष्क का हिस्सा कौन सा नहीं है वो आपको बताना है 105 का। तो कौन सा हिस्सा नहीं है तो वो है हमारा मेडुला वाला पार्ट जो है अग्र मस्तिष्क के अंतर्गत नहीं आता है, तो ये वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा। बाकी सेरिब्रम, हाइपोथैलेमस और बैलमस ये तीनों जो है अग्र मस्तिष्क के भाग हैं। 105 का विकल्प हमारा ये वाला सही हो जाएगा। जबकि मेडुला ओलंगेटा, ओलंगेरा, ओलंगेटा होता है जिसे मेडुला के नाम से भी जाना जाता है, ये पश्च मस्तिष्क का यानी कि पीछे पाया जाता है, ये चीज समझ सकते हैं। मेडुला एलंगाटा पश्च मस्तिष्क में पाया जाता है। प्रश्न नंबर 106, निम्नलिखित में से प्लेग के उपचार में किस दवाई का उपयोग किया जाता है? कुत्ते के काटने से होता है, ध्यान रखिएगा। किस दवा का उपयोग किया जाता है प्लेग नामक बीमारी जब होती है तो एक सौ छः इसका। अच्छा देखिए ये चूहों द्वारा नहीं होता है जी, ये तो उसके द्वारा होता है, वो कुत्तों द्वारा नहीं होता, चूहों द्वारा होता है प्लेग, प्लेग चूहों द्वारा होता है ना। हाँ एक सौ छः, एक सौ छः का हमारा जो विकल्प सही होगा ये इस स्ट्रेप्टोमाइसिन होता है। सी वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा। इसी दवा का उपयोग किया जाता है इस नामक बीमारी में। थ्योरी में देखते हैं समझ में आएगा पूरा। देखिए प्लेग एक छुआछूत की बीमारी है जो पास्चुरेल पेस्टस नामक जीवाणु से होता है, तो जीवाणु जनित रोग है। इसका संक्रमण चूहों पर पाए जाने वाले पिस्सुओं से होते हैं, क्योंकि पिस्सुओं के शरीर पर प्लेग के बैक्टीरिया रहते हैं, जिसमें रोगी को तेज बुखार होता है, वो गर्दन तथा हाथों में गिल्टियां निकल जाती है। इसके उपचार के लिए स्ट्रेप्टोमाइसिन नामक दवा का उपयोग किया जाता है। तो प्लेग नामक बीमारी छुआछूत से होती है और ये जो है एक चूहों द्वारा फैले हुई बीमारी है, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर एक सौ सात, विटामिन ई से संबंधित कौन सा रासायनिक नाम है?
तो टोकोफेरॉल ए वाला विकल्प जो है 107 का सही हो जाएगा। टोकोफेरॉल जिसमें हम कहते हैं ना कि जनन क्षमता में कमी वाला रोग है तो वो विटामिन ई ही है, तो ये वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा प्रश्न नंबर 107 का। देखिए विटामिन ई रासायनिक नाम टोकोफेरॉल, इसे बांझ रोधी विटामिन या आप कह सकते हैं कि जनन क्षमता में कमी कहा जाता है। दूध, अंकुरित गेहूं, हरी सब्जियों में ये अधिक पाया जाता है, तो ऐसे पदार्थों का सेवन आपको करना चाहिए। प्रश्न नंबर 108, लाल रक्त कणिकाएं शरीर के किस भाग में बनती हैं? सबको पता है अस्थि मज्जा में बनती हैं। बी वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा, लाल रुधिर कणिकाएं, तो 108 का बी वाला विकल्प जो है इसका सही हो जाएगा। देखिए लाल मनुष्य में लाल रुधिर कणिकाएं छोटी पतली गोल तथा दोनों ओर से बीच में दबी हुई अर्थात उभय उभयावतल होती है। ये इसकी डिजाइन है, लाल रक्त कणिकाएं जो होती हैं उनकी। इसमें केंद्रक नहीं होता है। ये स्वच्छ मन शरीर में लगभग पैंतालीस से पचास लाख प्रति मिमी तक होती है। इसका जीवन काल एक सौ सौ से एक सौ बीस दिन होता है और लाल रुधिर कणिकाओं का निर्माण अस्थि मज्जा में होता है। मृत्यु जो है प्लीहा में हो जाता है, प्लीहा को कब्रिस्तान इसका कहा जाता है। प्रश्न नंबर 109 है कि मलेरिया से कौन सा अंग प्रभावित होता है? प्रोटोजोआ जनित रोग है, कौन सा अंग प्रभावित होता है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर 109 का। तो हमारा जो प्लीहा ही प्रभावित होता है, सी वाला विकल्प सही हो जाएगा। मलेरिया एक संक्रामक रोग है जो प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ, ये नाम ध्यान रखिएगा, प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ द्वारा परजीवी के माध्यम से फैलता है। ये मादा एनाफ्लीज जो मच्छर होते हैं उनके काटने से फैलता है और इसके मच्छर रात में काटते हैं मलेरिया। इसके मच्छर जो पनपते हैं वो गंदे पानी में पनपते हैं, ये भी बात ध्यान रखिएगा। मलेरिया एक परजीवी का वाहक होता है, यह मच्छर के काटने पर मलेरिया परजीवी लाल रक्त कोशिकाओं में प्रवेश कर बहुगुणित होते हैं। इसमें रंगहीन एनीमिया का लक्षण सामने आता है। मलेरिया का उपचार सिनकोना जो वृक्ष होता है उसकी छाल के कुनैन से किया जाता है, इसकी दवा का निर्माण। तो मलेरिया से प्लीहा के आकार में वृद्धि होती है जिसमें उसमें दर्द उत्पन्न होने लगता है। सर्वग्राही अब सभी को ब्लड कौन देता है? तो वो देता है। सभी से ब्लड सर्वग्राही, सर्वग्राही ए भी होता है ना, सर्वग्राही ए भी है, सर्वदाता जो है वो है, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर 110 का हमारा सी वाला विकल्प सही हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर प्रतिजन और प्रतिजैविक के बारे में दे दिया है, बहुत अच्छा चीज़ है। प्रतिजन को एंटीजन कहते हैं और प्रतिजैविक को एंटीबॉडी कहता कहा जाता है। प्रतिजन एक प्रकार का प्रोटीन है जो लाल रुधिर कोशिकाओं की सतहों पर पाया जाता है। वस्तुतः ये प्रतिजन ग्लाइकोप्रोटीन होते हैं, ये चीज़ भी ध्यान रखिएगा, ग्लाइकोप्रोटीन होते हैं। और ये पीढ़ी दर पीढ़ी वंशाक्रम होते हैं। ये दो प्रकार के, ए प्रतिजन ए और प्रतिजन बी हो सकते हैं, दो प्रकार के होते हैं। अच्छा एक चीज़ देखिए, प्रतिजन और प्रतिजैविक होता क्या है, यानी कि एंटीजन और एंटीबॉडी होता क्या है। तो एंटीजन को आप विशेष तरह से कह सकते हैं कि एक प्रकार का जीवाणु, विषाणु, रोग कह सकते हैं आप, जो हमारे शरीर में प्रवेश करते हैं और हमारे शरीर में रोग उत्पन्न करने का कार्य करते हैं, तो उसको हम प्रतिजन कहते हैं। और उन्हीं रोगों को नष्ट करने के लिए एक प्रकार का एंटीबॉडी बनता है, उसी को हम एंटी प्रतिजैविक या एंटीबॉडी कहते हैं। ये एंटीबॉडी क्या करता है कि इसको तो डायरेक्टली नष्ट नहीं करता है, लेकिन इसको नष्ट होने के लिए प्रेरित करता है, भाई कि तू नष्ट हो जाए, नष्ट हो जाए, तू फैल जाए। ये चीज़ें प्रक्रिया जो है देखी जाती है प्रतिजैविक में, तो एंटीबॉडी में। तो ये चीज़ें ध्यान रखिएगा। इसका विशेष ये एक सिंपल अंतर होता है। अगर जब भी आपसे कोई पूछे कि एंटीजन और एंटीबॉडी में अंतर क्या होता है, तो एंटीजन एक प्रकार का रोग होता है और एंटीबॉडी जो है एक प्रकार का प्रतिरक्षी तंत्र होता है। समझे ना, जैसे टी लिम्फोसाइट कोशिकाएं होती हैं वो हमारे शरीर में प्रतिरक्षा का कार्य करती है, तो उसी तरह ये भी जो है एंटीबॉडी हमारे शरीर में प्रतिरक्षा का कार्य करता है, रोगों से लड़ने का कार्य करता है। रुधिर में प्लाज्मा एक अन्य प्रकार के प्रोटीन हीमोग्लोबिन उपस्थित होते हैं जिसमें प्रतिजैविक कहा जाता है। प्रतिजन एवं प्रतिजैविक के आधार पर रुधिर को चार समूह में बांटा जाता है, समूह ए, समूह बी और समूह ए बी और समूह ओ हो जाता है। जैसे हम समूह ए को देख लेते हैं, खोजकर्ता लैंडस्टीनर है, इसमें एंटीजन ए और एंटीबॉडी जो है बी होता है। समूह बी जो होता है वो समूह समूह बी जो होता है रक्त समूह की खोज कार्ल लैंडस्टीनर ने की थी, इसे एंटीजन तथा एंटीबॉडी ए होता है। रक्त समूह ए बी इसमें एंटीबॉडी अनुपस्थित होता है, इसीलिए इसे सर्वग्राही मतलब सर्वग्राही मतलब ये सभी से ब्लड ले सकता है समूह कहा जाता है। और रक्त समूह ओ जो होता है उसकी खोज जो कास्टेलो और एस्टली, इसमें एंटीजन अनुपस्थित होता है, एंटीजन इसमें अनुपस्थित होता है, ध्यान रखिएगा अनुपस्थित होता है, जिसमें एंटीबॉडी जो है दोनों उपस्थित दोनों उपस्थित होते हैं तथा एंटीबॉडी दोनों उपस्थित होते हैं। ये एंटीजन अनुपस्थित होता है, एंटीबॉडी जो दोनों यानी कि जो एंटीबॉडी हमारा बनता है वो दोनों एंटीबॉडी उपस्थित होते हैं, चाहे ए ले लीजिए चाहे बी ले लीजिए, दोनों एंटीबॉडी उपस्थित होते हैं। तो इसीलिए इसको हम सर्वदाता कहते हैं, सभी को ब्लड दे सकता है। तो ये चीज़ें ध्यान रखिएगा। थोड़ा सा बहुत यहाँ थोड़ा डिस्टर्बिंग का माहौल दे रहा है, यहाँ पर कुछ लिखा गया है इसलिए समझ में नहीं आ रहा है। चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न नंबर 111, मानव शरीर में सबसे बड़ी अस्थि कौन सी होती है? तो फीमर जो होती है सबको पता होगा, लेकिन फीमर तो यहाँ पर दिया ही नहीं गया है, सबसे बड़ी अस्थि पूछ रहा है तो हिंदी में नाम उसका दिया गया होगा, उसको उर्विका कहा जाता है। डी वाला विकल्प सही हो जाएगा, इसीलिए इसका हिंदी नाम भी ध्यान रखिएगा। फीमर जांघ की हड्डी जो होती है या उर्विका उसको कहते हैं, डी वाला विकल्प 111 का सही हो जाएगा, इस नाम को ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर 112 की बुखार में शरीर के ताप को नीचे लाने के लिए कौन सी औषधि प्रयुक्त की जाती है? कौन सी औषधि जो है प्रयुक्त की जाती है बुखार को नीचे लाने के लिए, टेम्परेचर जो होता है उसको नीचे लाने के लिए हमारे शरीर का। तो एंटीपायरेटिक्स, इसको आगे भी हम क्वेश्चन में पिछले ही क्वेश्चन में किए हुए हैं, तो ए वाला विकल्प हमारा 112 का सही हो जाएगा, ध्यान रखिएगा।
प्रश्न नंबर 113, किस अंग के भीतर पित्ताशय होता है? इस सबको पता होगा, यकृत के अंदर पित्तरस का निर्माण होता है। बी वाला विकल्प सही हो जाएगा, पित्ताशय जो है यकृत के अंदर होता है, बी वाला विकल्प सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 113 का बी वाला, वसा का पाचन करने में सहायक होता है। प्रश्न नंबर 114, मानव शरीर में रक्त संचार कैसे होता है की खोज करने वाले प्रथम व्यक्ति कौन है? रक्त संचार कैसे होता है और उसकी खोज, तो खोज ही तो इसमें बताना होगा। किसने खोज किया था? ए, ए, किसका? रक्त संचार का। मानव शरीर में रक्त संचार की खोज किसने किया था? तो वो किए थे विलियम हार्वे। सी वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा प्रश्न नंबर 114 का। मानव शरीर में रुधिर परिसंचरण तंत्र की खोज विलियम हार्वे ने की थी तथा रक्त में मुख्य संवहनी पदार्थ रुधिर या रक्त होता है। रक्त तरल संवहनी संयोजक ऊतक है, तो ये भी ध्यान रखिएगा, रक्त एक तरल संयोजी ऊतक है, ये पॉइंट ध्यान रखिएगा। तो तरल संयोजक ऊतक का मतलब कि इसमें विशेष पदार्थ के पदार्थ मिले होते हैं, उसीलिए कई पदार्थ मिले होते हैं, इसीलिए संयोजी ऊतक होता है, जिसमें रुधिर कणिकाएं, प्लाज्मा, हीमोग्लोबिन, प्लाज्मा प्रोटीन आदि उपस्थित होते हैं। रुधिर परिसंचरण तंत्र दो प्रकार का होता है, एक खुला परिसंचरण तंत्र, एक बंद परिसंचरण तंत्र। बंद परिसंचरण तंत्र में क्या होता है ना कि जैसे हम मनुष्य के हो गए, जानवर के हो गए, तो इनमें बंद होता है, इसमें एक नसें होती हैं जिसमें इनका ब्लड जो है प्रवाहित होता है इधर से उधर। लेकिन खुला परिसंचरण तंत्र में खुला रहता है, यानी यहाँ पर जो रुधिर का परिसंचरण तंत्र, तिलचट्टा, प्राण, कीट, मकड़ी ऐसे जो होते हैं, इनमें खुला रहता है। इनमें जो है त्वचा से ही इनका जो है क्या हो जाता है, ऑक्सीजन का आदान प्रदान हो जाता है, इसीलिए इनको खुला परिसंचरण तंत्र कहा जाता है। और बंद परिसंचरण तंत्र में रुधिर बंद नलिका हो बहती है, जिसमें रुधिर ऑक्सी अधिक दाब एवं गति से बहता है। मनुष्य बंद परिसंचरण तंत्र का मेन उदाहरण आप कह सकते हैं। प्रश्न नंबर 115, रक्तचाप किस पर निर्भर करता है? रक्तचाप जो प्रेशर होता है, रक्तचाप, रक्त का प्रेशर, वो किस पर निर्भर करता है? प्रश्न नंबर 115 का आपको बताना है। तो किस पर? तो इन सभी पर, हृदय निगम पर, परिधि प्रतिरोधक पर और सिस्टोलिक बल पर भी निर्भर करता है। तो तीन तीनों पर निर्भर करता है हमारा रक्तचाप। अच्छा, एक चीज ध्यान रखिएगा, रक्तचाप जो है, अच्छा रक्तदाब प्रकुंचन को हम डायस्टोलिक प्रेशर कहा जाता है। जब उस पर रक्तचाप जो इसे, जैसे मान लीजिए कि हमारा हृदय है तो जब फैलता है और पचकता है तो रक्त का प्रेशर होता है, फिर रक्त नीचे खींचा जाता है। तो ये जो है रक्त की प्रक्रिया हृदय में चलती है। हृदय जैसे पंप करेगा, मतलब शिथिलन उसमें आएगी, उसको ऐसे इतना बड़ा है मान लीजिए, इतना छोटा हो गया, तो इसका मतलब कि वो रक्त जो है इसको पंप कर रहा है, उसको भेज रहा है, तो वो 120 से 180 के बीच इसका रक्तदाब होता है।
और डायस्टोलिक होता है, प्रसारण होता है, इसका फैला होता है। जैसे हमारा हृदय फैलता है तो एक बड़ा सा घड़ा नियर फैल जाएगा, उसमें आकर ब्लड जो है भर जाता है, तो इसको हम डायस्टोलिक प्रेशर कहते हैं। और एक सिस्टोलिक प्रेशर होता है, तो ये चीज़ें ध्यान रखिएगा। बाकी चीज़ें 120 mg से 80 mg तक होता है इसका प्रेशर, रक्तदाब, और सिस्मोमैनोमीटर से जो है इसको नापा जाता है। ये चीज़ें ध्यान रखिएगा, 120 से 80 के बीच में ये होता है। प्रश्न नंबर 116, फेलोपियन ट्यूब को काटना और बांधना कहलाता है। ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। फेलोपियन ट्यूब को काटना और बांधना कहलाता है, क्या कहलाता है वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर 116 का विकल्प जो हमारा सही होगा वो हो जाएगा ए वाला, ट्यूबेक्टॉमी इसको कहते हैं। ये महिलाओं में होता है स्पेशली, जिसको आप नसबंदी सीधी सादा भाषा में कह सकते हैं। महिलाओं में ट्यूबेक्टोमी उसको कहते हैं। ए वाला विकल्प जो है इसका सही हो जाएगा प्रश्न नंबर 116 का। देखिए फेल, फेलोपियन ट्यूब को काटना और बांधना महिलाओं नसबंदी कहलाता है। ट्यूबेक्टोमी इंग्लिश में इसको देखिए यहाँ पर दिया गया है, ट्यूबेक्टोमी कहलाता है। यह महिलाओं में गर्भ निरोधक का एक अस्थायी तरीका है। ट्यूबेक्टोमी के बाद बनने वाला अंडाणु गर्भ, गर्भाशयी नालों में पहुंचकर खंडित हो जाता है। तो ये चीजें ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर 117 है कि रक्त कैंसर को कहा जाता है, क्या कहा जाता है वो आपको बताना है। तो ल्यूकेमिया इसको कहा जाता है, सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा, रक्त कैंसर को कहा जाता है। प्रश्न नंबर 117 का सी वाला विकल्प। प्रश्न नंबर 118, रक्त का पीएच मान जो है कितना होता है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर 118 का। तो रक्त का पीएच मान की बात करें तो वो हो जाता है 7.4, हल्का क्षारीय होता है। सी वाला विकल्प जो 118 का सही हो जाएगा, ध्यान रखिएगा प्रश्न नंबर 118 का। प्रश्न नंबर 119 है कि अल्जाइमर रोग किससे संबंधित है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर 119 का। तो ये जो है एक मस्तिष्क संबंधी बीमारी है अल्जाइमर रोग, तो सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा 19 का, ध्यान रखिएगा। अल्जाइमर रोग मस्तिष्क से संबंधित, इस रोग से पीड़ित व्यक्ति की याददाश्त क्षीण हो जाती है और अधिकांश यह रोग मनुष्य में 48 से 65 वर्ष के बाद ये उत्पन्न होती है। ये चीज़ ध्यान रखिएगा, उम्र भी ध्यान रखिएगा, पागल हो जाते हैं व्यक्ति, उन्हीं को कहा जाता है अल्जाइमर रोग। प्रश्न नंबर 120, सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है वो आपको बताना है। अंतःस्रावी ग्रंथि हार्मोन्स का स्रावण करती है और सबसे बड़ी की बात करें तो वो हमारा कौन सा विकल्प सही होगा, अब ट्यूब ग्रंथि। अब ट्यूब ग्रंथि इसमें ऑप्शन होगा थायराइड जिसको कहते हैं हिंदी में, अब ट्यूब ग्रंथि कहते हैं, बी वाला विकल्प सही हो जाएगा। यहाँ हिंदी भी नाम ध्यान रखना पड़ेगा। देखिए मानव शरीर की सबसे अंतःस्रावी ग्रंथि अब ट्यूब ग्रंथि या थायराइड ग्रंथि होती है, गला गला के पास होती है, गला के नीचे वाला पार्ट में ये पाया जाता है। मनुष्य गले के श्वास नली के दोनों तरफ फैली होती है। इसको हार्मोन्स थायरोक्सिन टी ट्राई ट्रायो आयोडो थायरोनिन स्रावित होता है। ये हार्मोन्स हमारे शरीर में मेटाबॉलिक गतिविधियों को तेज कर शरीर की गतिशीलता को बढ़ाने का कार्य करता है, बनाए रखने का कार्य करता है। तो बस इतना ध्यान रखिएगा। थायराइड ग्रंथि, इसको अवट अवट्टू ग्रंथि भी कहते हैं और गलकंठ के नीचे वाला हिस्से में पाई जाती है, गला वाला हिस्से में वहाँ पर ये पाई जाती है। और इसकी, इसमें भी डिसबैलेंस होता है तो वो घेघा रोग वाला बीमारी वाला हो जाता है आयोडीन के डिसबैलेंस के। प्रश्न नंबर 121 से कि जीव की आंतरिक संरचना का अध्ययन करने वाली शास्त्र कहलाता है। क्या कहलाता है? आंतरिक संरचना का अध्ययन करने वाले शास्त्र को मानव रचना विज्ञान, शरीर रचना विज्ञान कहते हैं। ये वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। मानव शरीर, शरीर रचना विज्ञान एंटोमो एनाटोमाई के अंतर्गत शरीर की आंतरिक संरचना का अध्ययन किया जाता है, जबकि कृषि विज्ञान के एग्रो एग्रोलॉजी या एग्रीकल्चर मनोविज्ञान मानव उद्भव विकास से संबंधित होता है। प्रश्न नंबर एक सौ बीस, रक्त है। रक्त क्या है? अभी हमने बताया कि रक्त का पीएच मान सात दशमलव चार होता है, तो वो हल्का क्षारीय है ना, तो इस तरह से हम बी वाले विकल्प 122 के बी वाले विकल्प के साथ ही जाएंगे, हल्का क्षारीय होता है। देखिए यहाँ पर पीएच पैमाना, पी मूल्य एक संख्या होती है जो पदार्थ की अम्लता और क्षारता की प्रदर्शित किया जाता है। इसको देखिए पीएच मान जीरो से चौदह के बीच होता है, जिसमें पीएच का मान सात से कम अम्लीय हो जाएगा और सात जो है से अधिक जो है क्षारीय हो जाता है और सात उदासीन को प्रदर्शित करता है। और मानव रक्त का पीएच मान सात दशमलव पाँच दिया है तो यह हल्का क्षारीय होता है, सात दशमलव चार कहीं सात दशमलव पाँच यहीं आसपास दिया रहता है। प्रश्न नंबर एक सौ तेईस, विडाल टेस्ट आपको पता होगा किसमें किया जाता है, तो टाइफाइड वाले बीमारी में जो होता है तो विडाल टेस्ट किया जाता है। डॉक्टर आपको विडाल टेस्ट करने को कहता है। एक सौ तेईस का सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर एक सौ चौबीस और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है, औसतन मानव शरीर का रक्त भार मानव शरीर का लगभग कितना होता है वो आपको बताना है। भार का कितना होता है मानव शरीर का जो रक्त होता है, तो सात दशमलव आठ प्रतिशत होता है, लगभग पाँच से छः लीटर जो है मनुष्य में जो है रक्त पाया जाता है। और नौ बटा तेरहवां भाग जो है मानव शरीर का जो रक्त है वो कहा जाता है, अगर भाग में पूछे तो सात से आठ प्रतिशत होता है। ये वाला विकल्प जो एक सौ चौबीस का सही हो जाएगा। तो ये थे आज के हमारे जो ग्यारहवें लेसन से रिलेटेड क्वेश्चन मैंने आपको कवर कर दिया। जल्द ही अगला टॉपिक हम लेकर आएंगे इसी वीडियो से रिलेटेड। तो चलिए वीडियो समाप्त करते हैं। Thank you, thank you for watching this video.